गुड मोरुनिंग। आज अपन टू डाइमेंशनल जेल अलेक्ट्रोफ़सिस के बारे में स्टडि करेंगे। तो टू डाइमेंशनल जेल अलेक्ट्रोफ़सिस क्यों यूज में लेते हैं? SDS Gel Electrophoresis यूज में क्यों नहीं ले सकते SDS Gel SDS Gel Electrophoresis हैं हैं अपन तब काम में लेते हैं जब protein हैं उसके mass में difference क्या हो ज़्यादा हो माली जीगी तो protein है X और Y और उनके molecular mass में difference हैं वो ज़्यादा है उनके molecular mass में difference ज़्यादा हैं तब अपन SDS Polyacrylamide Gel Electrophoresis काम में लेते हैं लेकिन माली जीगी कि दो protein हैं उनके molecular mass में बहुत कम difference हैं दो protein हैं जिनके molecular mass में बहुत कम difference हैं तो अपन उसके लिए two dimensional gel electrophoresis काम में लेते हैं जिसमें अपन proteins को दो sequential method में हैं वो उनको separate out करते हैं first by their charge and then by their mass first step में हैं वो सभी proteins को हैं उनके charge के basis पे क्या कर लिया जाता है separate कर लिया जाता है फिर उनके molecular mass के अधार पर तो जो फर्स स्टेप हैं two dimensional gel electrophoresis में उसका introduction मैंने आपको बता दिया है कि यह हैं हैं जो दो protein हैं उनके अगर molecular mass में बहुत कम difference हैं तो उसके लिए अपन कामे लेते हैं फर्स डाइमेंशन है आईसोइलेक्ट्रोफॉक्सिंग या जिसको अपन बोलते हैं आईसोइलेक्ट्रिक पॉइंट आईसोइलेक्ट्रिक फॉक्सिंग में क्या होता है कि जो आपका protein है उसमें सभी proteins को अपन एक high concentration denaturating agent की लेकर के सभी protein को क्या कर लिया जाता है denature और denaturing agent की रूप में अपन काम में लेते हैं urea जिसकी concentration होती है molar concentration का और फिर उसको अपन एक glass tube में ले लेते हैं जिसमें है वो pouch gülebato gel बरा रहता है और उसके साथ में M4 lights इंफुलाइट्स क्या होते हैं कि ऑंफुलाइट्स ऑर mar blend और औली किटायनिक मॉलीकूल्स तो as well as positive तो फोर दी सेपरेशन ओफ प्रोटीन ओन दे बैसिस ओफ देयर चार्ज फिर्स्ट वी विल सेपरेट आउट प्रोटीन ओन देश ओफ देयर चार्ज तो चार्ज में मैंने आपको बता दिया कि आईसो एलेक्ट्रीफ फोर्सिंग में सभी प्रोटीन को सबसे पहले क्या कर लिया जाता है दी नेचर कर लिया जाता है किसमें एक मॉलर कंसंट्रेशन यूरिया में और फिर उनको एक ग्लास ट्यूब जिसमें की पॉली एक्रिलेमाइड जल जेल प्लस एमफुलाइड्स हैं वो फिलप होते हैं उसमें उसको मिक्चर को ले लिया जाता है और जब एलेक्ट्रिक करंट एपलाई किया जाता है इसमें ग्लास ट्यूब में तो एक ग्रेडियन्ट बनता है चार्ज के बेसिस पे जिसमें क्या होगा कि जो हाईली पॉली एनाइनिक एमफुलाइड्स हैं वो एक तरफ हैं, वो gradient बना लेंगे और जो highly polycatenic empholites हैं वो दूसरे side में क्या करेंगे gradient में बलाने लेंगे दोनों anode और cathode की तरफ anode की तरफ हैं वो polycatenic empholites और आपके cathode की तरफ polyanonic empholites और इनका moment है वो अब इनके charge के basis पे होता रहेगा जब तक इनका moment है, वो रुक नहीं जाता net positive charge mean आपका pH 7 पे नहीं आ जाता तब तक ही protein क्या करते रहते हैं moment करते रहते हैं और उनको separate out होते रहते हैं according to their charge फिर second stage में हैं अपन इन proteins को अब isoelectric boxing के आधार पर separate करने के बाद में अपन इनको दूसरी dimensional जो की इनके mass के basis पे होती है molecular mass उसके लिए अपन इस जो isoelectric boxing gel पे जो separated हैं proteins उनको अब एज़िटीज अपन जो पॉली अक्रिलेमाइड जेल हैं SDS उस पे अपन क्या कर देते हैं ट्रांसफर कर देते हैं और ट्रांसफर करने के बाद में अपन इदर देखें आपके दो अलग अलग यह positive है और यह negative है इदर pH है वो आपका 3 है और pH क्या है 10 है और फिर अपन इसमें जो second phase होती है SDS page में वो SDS page है वो अब इनका charge है वो sealed out कर देगा और सबी protein पर क्या हो जाएगा negative charge हो जाएगा और अब protein है वो only किसके basis पर separate out होगी उनके mass के आधार पर तो small proteins हैं वो first moment करेगी जबकि larger protein है वो धीरे movement करेगी इदर देखे आप जो smaller proteins हैं वो नीचे नीचे first moment कर रही है और जो larger proteins है वो उपर की द्रव दिखाई दे रही है तो इस परकार से जो two dimensional gel electrophoresis है उसमें अगर कोई भी protein है उनके molecular mass में बहुत कम difference है तो पहले अपन उनको charge के basis पे separate out करेंगे और charge के basis पे separate out करने के बाद में अपन उनके molecular mass के आधार पे separate करेंगे thank you next class में अपन एक electrophoresis होती है plus filled gel electrophoresis जो है large DNA fragments अगरो gel electrophoresis है उसमें अपन 200 kilo base pair से लेकर के या जो 1000 kilo base pair से DNA fragment होते हैं उनको separate out कर सकते हैं इससे ज्यादा size का DNA fragment है तो उसके लिए अपन काम में लेते हैं plus filled gel electrophoresis thank you next class में अपने study करेंगे blotting के बारे में कसा क्व।